वस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत नमस्कार मैं रवी शर्मा और आप देख रहे हैं फक्वैट वी कोरोना की बढ़ती रप्तार ने जन समानने को एक बार फिर से मही लापट का है जहां वे बीते साल में खड़ा था रप्तार धिमी पढ़ने पर किसी तरह सुरू हो पारही कामधंदों पर अब फिर से तल्वा लाटक गई है देश के कई राजियों के बाद अब हाई कोट द्वारा नाइट करफू के आप्शन पर विचार करने के सुझाव के बाद यूपी के कई जिलों में भी नाइट करफू लगाना शुरू कर दिया गया है यदि ऐसा ही रहा तो अगला कदम क्या हो सकता है यह समझा जा सकता है अगला कदम मध्य प्रदेश के रूप सरीखा सामने आ सकता है यहां सभी शेहरी चेत्रों में शनीवार वे रवीवार को लॉकडाउन की गोशना कर दी गई है दिल्ली लखनो वे वारांशी के बाद अब नौईडा वे गाजय अबाद ने भी आज नाइट कर्फू की गोशना कर दी है यहां सत्रे अप्रेल तक राद दस बजे से सुबह पांच वे तक नाइट कर्फू लगा दिया गया है इसको कॉलिज भी बंद कर दिया गया है इस दौरान आवशक वस्तुर वे मेडिकल सेव है जारे रहेंगे नेशनल वे स्टेट हाइवे को भी नहीं रोका जाएगा उधर मेरट में भी अठारे अप्रेल तक नाइट कर्फू का आज एलान कर दिया गया है आपको यहाद दिला देगी बीत देवसी यूपी के मुख्य मत्री योगी आद्यतेनाथ ने सभी जिलो के जिलादीकारियों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग की थी योगी ने साब कहा है कि 500 से जादे केस वाले या रोजाना 100 से जादे नए केस वाले जिलो में जिलादीकारियों अपने विवेक से नाइट कर्फू लगाने कर निड़ने ले सकते हैं इन जिलो में प्रियागराज, वैरान सिह, कानपूर नगर, गौरकपूर, मेरठ, गौतमबोध नगर, जहांसी, बरेली, गाजियाबाद, आगरा, साहरनपूर और मुरादबा जिले शामिल है CM योगी ने जिलाधिकारियों को इस्थितियों के नुसार, स्कूल कॉलिजों में छुटी परिक्षाव कर छोड़कर के बारे में भी फैसला लेने को कहा है CM ने स्पस्ट निर्देशती हैं कि अधिक परभावी जिलों में रात का आवगमन रुका जाया लेकिन किसी भी परिस्थिती में जरूरी सामगरी जैसे दवा अनाज आधिकी अपूर्ती को बाधित ने किया जाया मास ने लगाने वालों पर जुर्माना भी लगाया जाना चाहिए इससे लोग में मास लगाने की प्रवर्ती बढ़ेगी इसको बर में फिलाल इतना ही आप देखते हैं फर्स्थबाइट.tv नमस्कार